हर्याना प्रदीश कॉंग्रेस सद्यक्ष कुमारी सेलजा के दिये बयान पर अनिल विज ने प्रतिक्रिया दी है दरसल कुमारी सेलजा ने कहा था कि कॉंग्रेस सत्ता में आने पर किसानों और गरीबों के लोन माफ करेगी जिसमार प्रतिकरिया देते हुए अनिल विस ने कहा कि कॉंग्रेस जूट की फैक्टरी है और हर चुनाव से पहले जूटे वायदे करके लोगों को गुम रहा करती रही है लेकिन अब लोग जागरुख हो गए हैं और इनकी बातों में आने को तयार नहीं है जूटे वादे करके आज तक लोगों को गुम्रा करती हैं लेकिन अब लोग जागरुख हो लोग इनकी किसी बात में आने के लिए तयार अग्या मुख्या मंत्री के नाम की गुशना नहीं वो लड़ाई है ना उनका तो बड़ी बेंकर लड़ाई है और इसी कारण से वो ना कर पा रहे हैं और बाद में इनको वो का मिलना ही नहीं है क्योंकि इनकी कौन सी कुछ सरकार बनने जा रही है इनको तो मुख्य नहीं मिलना इसलिए वो अपनी लड़ाई को बचाने के लिए नाम नहीं ले देखे